दोस्तों नमस्कार, Hindikunj में आपका स्वागत है। आज हम लोग बात करने चल रहे हैं आधुनिक नारी और नौकरी। इस विषय पर आपके परीक्षाओं में निबंध आ सकता है कि या लेख आ सकता है कि, कि आधुनिक नारी और नौकरी पर विषय पर निबंध लिखिए, तो आप यह निबंध किस प्रकार लिखेंगे यहाँ पे बताया जा रहा है। यदि आप Hindikunj चैनल में पहली बार हैं तो यूट्यूब पर Hindikunj चैनल को Subscribe कर लें ताकि आपको हिंदी भाषा और साहित्य की नवीनतम जानकारी प्राप्त होती रहे। देखिए, आप निबंध की शुरुआत कुछ इस प्रकार करेंगे। आप लिखिएगा, भारतवर्ष महान परंपराओं का देश है। नारी के प्रति भारतीय ऋषि मुनियों ने सदा ही आदर का भाव प्रदर्शित किया है। मनु महाराज ने मनुस्मृति में स्पष्ट कहा है कि जहाँ नारी की पूजा होती है वहाँ पर देवता निवास करते हैं। भारतीय संस्कृति में जो कुछ भी शुभ है, सुंदर है, शक्तिशाली है, जीवनदायिनी है, उसे नारी रूप में ही देखा गया। विद्या की देवी सरस्वती, धन धान्य और समृद्धि की देवी लक्ष्मी और शक्ति की देवी दुर्गा को सारा भारत पूजता है। स्वयं शिव भी ईकार अर्थात शक्ति के बिना सौ ही हैं। प्राचीन काल में हमारे समाज में नारी को जो गौरवपूर्ण स्थान प्राप्त था वह वह मध्ययुग तक आते आते प्रायः समाप्त सा हो गया। नारी को घर की चार दीवारी में बंद कर दिया गया, उसके लिए शिक्षा के द्वार बंद कर दिए गए। आर्थिक पराधीनता को उसका गुण मान लिया गया, वह व्यक्तित्वहीन मान ली गई। पुरुष की संपत्ति और भोग की सामग्री के रूप में ही उसे समाज में देखा जाने लगा। स्वाधीनता के महायज्ञ में नारियों के अभूतपूर्व बलिदान रंग लाए। नारी स्वतंत्र की आवाज़ पूरे विश्व में उठ रही थी। भारत में भी राजा राममोहन राय, स्वामी दयानंद, तिलक, गोखले, गांधी, सुभाष जैसे नेताओं के प्रयत्नों से नारी मुक्ति के द्वार खुले। स्वतंत्र भारत के संविधान में नारी को पुरुष के बराबर अधिकार दिए गए। नारी शिक्षा का आंदोलन बंगाल में ईश्वरचंद्र विद्यासागर और शरद चंद्र जैसे महापुरुषों ने अपने चलाया। देखते देखते भारत की नारी शक्ति राष्ट्रीय जीवन के हर क्षेत्र में उपयोगी भूमिका निभाने लगी। नारी के स्वतंत्र व्यक्तित्व का निर्माण शिक्षा के द्वारा ही संभव है। शिक्षित नारी ही आर्थिक दृष्टि से आत्मनिर्भर होकर ही अपने अस्तित्व को स्थापित कर सकती है। नारी को घर की चार दीवारी में बंद करके उसे देवी की तरह पूजने की पुरानी परंपरा अब समाप्त हो रही है। आज की नारी शिक्षा के क्षेत्र में अध्यापिका के रूप में महत्वपूर्ण योगदान दे रही है। बच्चों के कोमल हृदय को जिस उदार और संवेदनशील व्यवहार की आवश्यकता रहती है वह महिला अध्यापिका ही दे सकती है। आज हमारे स्कूलों में शारीरिक दंड प्राय समाप्त हो गया है और डंडे का एक छत्र राज टूटा माना जा रहा है। इसका एकमात्र कारण महिला अध्यापकों का बड़ी संख्या में, में विद्यालयों में अध्यापिका के रूप में आना है। हमारे देश के महिलाएं अच्छी डॉक्टर, अच्छी वैज्ञानिक, अच्छे कलाकार सिद्ध हो रही हैं। कार्यालयों में नारी उपयोगी भूमिका निभा रही हैं, अच्छे कार्य के कीर्तिमान स्थापित कर रही हैं। नारियों ने इंजीनियरिंग के क्षेत्र में भी पदार्पण किया है। औद्योगिक संस्थान चलाने वाली महिलाएँ भी हमारे यहाँ हैं। स्वास्थ्य विभाग में महिलाओं की भूमिका से हम सभी परिचित हैं। परिवहन नियोजन कार्यक्रमों में महिलाएँ बढ़ चढ़ कर भाग ले रही हैं। पत्रकारिता के क्षेत्र में भी महिलाओं ने उच्चतम मानदंड स्थापित किए हैं। अब हम बात करते हैं राजनीति में नारी के बारे में। तो राजनीति को केवल पुरुषों का अखाड़ा माना जाता रहा है। आज भारतीय प्रजातंत्र को मजबूती प्रदान करने में महिलाओं की भूमिका को अनदेखा नहीं किया जा सकता। हर दल में हर स्तर पर महिला कार्यकर्ता देखी जा सकती हैं। लगभग डेढ़ दशक तक भारतीय राजनीति पर छाए रहने वाले श्रीमती इंदिरा गांधी जी ने यह सिद्ध कर दिया कि नारियाँ बड़ी से बड़ी ज़िम्मेदारी का निर्वाह कुशलतापूर्वक कर सकती हैं। चुनाव में चुनाव केंद्रों पर नारियों की बढ़ती भीड़ इस बात का सूचक है कि नारियाँ अपने अधिकारों और दायित्वों के प्रति सचेत हो रही हैं। आज महिलाएँ अच्छी वकील, जज और राजनेता सिद्ध हो रही हैं। सैनिक सेवाओं में भी उनका प्रवेश हो रहा है। पुलिस एवं गुप्तचर विभाग में भी नारी आगे आ रही हैं। कामकाजी महिलाओं के लिए समस्याएँ अभी भी हैं। पुरुषों की मनोवृत्ति अभी भी दकियानूसी है। वे तो यह चाहते हैं कि नारी नौकरी करके पैसा कमाए, परंतु घरेलू काम में उसकी सहायता करना अपने शान के खिलाफ समझते हैं। घर परिवार और कार्यालय की दोहरी नौकरी में के भार से नारी पिस रही है। हम बात करते हैं कार्यालयों में नारी की भूमिका के बारे में। तो कार्यालय में पुरुष सहयोगियों की दृष्टि में अनेक बार नारियों के लिए समस्या बन जाती है। अधिकारियों द्वारा नारियों के शोषण के समाचार भी छपते रहते हैं। प्राय पुरुष सहकर्मी नारियों को अभी भी समान अधिकार देने के पक्ष में नहीं दिखते। नारियों के प्रति अभद्र व्यवहार अथवा छेड़छाड़ के मामले में भी प्रकाश में आते रहते हैं। नारियों को घर परिवार और कार्यालय की दोहरी ज़िम्मेदारी भी निभानी होती है। इसीलिए वे प्राय कार्यालय के समय के पश्चात अतिरिक्त समय कार्यालय में नहीं लगा पाती और न ही दूर दराज के क्षेत्रों में तबादले पर जा पाती हैं। पुरुष और महिला कर्मचारियों में इस बात को लेकर ही प्राय तनाव की स्थिति बन जाती है। अभी भी हमारे समाज में कामकाजी महिला के प्रति बहुत उदार दृष्टिकोण नहीं है। प्राय कामकाजी महिला पर पति और बच्चों के भार, बच्चों की उपेक्षा का आरोप लगता रहता है। कामकाजी महिलाओं को सास ससुर की जलीकटी बातें भी सुननी पड़ती हैं। यदि अपनी कमाई पर वह अधिकार दिखाती हैं तो उन्हें घर पर भी कठिनाई का सामना करना पड़ता है। अब हम बात करते हैं भारतीय नारी का भविष्य क्या है। तो भारत की महिलाएँ संस्कारों से ही उदार, कर्मठ और त्यागमयी हैं। अनेक कष्ट उठाकर भी वे नौकरी करती हैं और अपने परिवार का आर्थिक स्तर ऊँचा उठा रही हैं। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि भारतीय नारी का भविष्य बहुत ही उज्जवल है। तो इस प्रकार हम जान पाए इस लेख में कि भारतीय नारी का भविष्य क्या है, कार्य कार्यालय में नारी की क्या भूमिका है, राजनीति में नारी की क्या भूमिका है और नारी की शिक्षा देना क्यों ज़रूरी है और और शिक्षा के क्षेत्र में नारी की क्या भूमिका है और नारी का राष्ट्रीय जीवन में क्या स्थिति है। तो इस प्रकार हम नारी और नौकरी विषय पर निबंध हम लोगों ने पढ़ा। यदि आपको यह निबंध लिखित रूप में चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, जहां पर जाकर आप यह निबंध लिखित रूप में प्राप्त कर सकते हैं। साथ साथ अपने विषय और अध्ययन से संबंधित यदि आपको और अधिक अध्ययन सामग्री चाहिए तो आप Hindikunj डॉट कॉम को विजिट करें, वहाँ पे आपके लिए उपयोगी अध्ययन सामग्री उपलब्ध कराई गई है। आशा करता हूँ कि वीडियो आपके लिए उपयोगी सिद्ध होगा। धन्यवाद।